हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं सामान्य ज्ञान का एक और नया PRACTICE SET। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम रोज़ एक नया PRACTICE SET अपलोड करते रहते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन। मोहम्मद गोरी ने पहली बार भारत आक्रमण कब किया? तो मोहम्मद गोरी ने पहली बार भारत आक्रमण 1175 ईस्वी में किया। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो जहांगीर काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो शाहजहां शाहजहां काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण 712 ईस्वी में किया था। लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? तो लिंगराज मंदिर उड़ीसा प्रदेश में है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? तो नटराज की कांस्य मूर्ति चोल वंश से संबंधित है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित था? तो अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट वंश से संबंधित था। ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थी? तो ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम अकबर के समकालीन थी। 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व तक भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम में कौन सी सभ्यता रही? तो 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व तक भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम में सिंधु घाटी सभ्यता रही। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्षवर्धन के राज का समयकाल क्या था? तो हर्षवर्धन के राजकाल का समयकाल 606 से छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेपोलियन बोनापार्ट किस वर्ष सम्राट बना था? तो नेपोलियन बोनापार्ट 1804 ईस्वी में सम्राट बना था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत द्वारा सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाने वाला कृषि पदार्थ है। तो भारत द्वारा सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाने वाला कृषि पदार्थ है बासमती चावल। निम्नलिखित में कौन सा मिलान सही नहीं है? तो आइए देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। तो वह वीथी जो है वह आंध्र प्रदेश, ये आपका सही नहीं है, बाकी आपका सारा सही है।
नोहाकलियाई झरना किस प्रदेश में है? तो नोहाकलियाई झरना मेघालय प्रदेश में है। केरल में सबरीमाला के लिए समर्पित एक प्रसिद्ध जगह है। तो केरल में सबरीमाला के लिए समर्पित एक सब प्रसिद्ध जगह है अयप्पन। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम कब पारित हुआ? तो भारत में खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 में पारित हुआ। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाबार्ड में भारत सरकार का कितना हिस्सा है? तो नाबार्ड में भारत सरकार का निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा है। भारत के कुल बाहरी ऋण में अधिकतम हिस्सा किसका है? तो भारत के कुल बाहरी ऋण में अधिकतम हिस्सा दीर्घावधि उधार का है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रिजर्व ट्रेंच स्थित आरटीपी एक शब्द है जिसका निम्न में किसके संदर्भ में किया जाता है? तो आरटीपी एक शब्द है जिसका जो है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक कोष के संदर्भ में किया जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय लघु बचत निधि निम्नलिखित में किसका भाग है? तो राष्ट्रीय लघु बचत निधि भारत का सार्वजनिक खाता का भाग है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के कुल विदेशी ऋण में अधिकतम हिस्सा निम्नलिखित मुद्रा में से किसमें है? तो भारत के कुल विदेशी ऋण में अधिकतम हिस्सा निम्नलिखित मुद्रा में से यूएस डॉलर में है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय केसर मिशन किसकी उपयोजना के रूप में लॉन्च किया गया? तो राष्ट्रीय केसर मिशन राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के उपयोजना के रूप में लॉन्च किया गया। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के अप्रत्यक्ष कर का सबसे ऊंचा प्राधिकरण कौन सा है? तो भारत में अप्रत्यक्ष कर का सबसे ऊंचा प्राधिकरण सीबीईसी है। निम्नलिखित में कौन सा डेटा मासिक रूप से जारी किया जाता है? तो निम्नलिखित में से उपरोक्त सभी डेटा मासिक रूप से जारी किया जाता है। निम्नलिखित में कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर नहीं है? तो निम्नलिखित में से निगम कर अप्रत्यक्ष कर नहीं है। प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में से आयकर से संबंधित है। निम्नलिखित में क्या अदृश्य निर्यात उत्पन्न करता है? तो निम्नलिखित में से यातायात और यात्रा आदर्श निर्यात उत्पन्न करता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित हुआ? तो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में पारित हुआ। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिवार नियोजन बीमा योजना कब लॉन्च हुई? तो परिवार नियोजन बीमा 2005 में लागू हुई। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बीस सूत्रीय कार्यक्रम का पुनर्स्थापन कब हुआ? तो बीस सूत्रीय कार्यक्रम का पुनर्स्थापन 2007 में हुआ। निम्नलिखित में कौन म्यूचुअल फंड को विनियमित करता है? तो निम्नलिखित में सेबी म्यूचुअल फंड्स को विनियमित करता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के समुद्री उत्पादों के लिए भारत का सबसे बड़ा बाजार कौन सा है? तो भारत के समुद्री उत्पादों के लिए भारत का सबसे बड़ा बाजार ईयू है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आमतौर पर भारत के बजट से जुड़ा नहीं है? तो निम्नलिखित में से कठोर बजट शब्द आमतौर पर भारत के बजट से जुड़ा नहीं है। हवाला लेन देन भारत में किस अधिनियम के अंतर्गत बंद है? तो हवाला लेन देन भारत में F E M A option D अधिनियम के अंतर्गत बंद नहीं है। भारत का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो भारत का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र इंदौर है। ग्राम अनाज बैंक योजना कौन से मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित की जा रही है? तो ग्राम अनाज बैंक योजना ग्राम अनाज बैंक योजना द्वारा कार्यान्वित की जा रही है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में महिलाओं का न्यूनतम अनुपात क्या होना चाहिए? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में महिलाओं का न्यूनतम अनुपात तीस प्रतिशत होना चाहिए। व्यापार और आर्थिक संबंध समिति टी ई आर सी की अध्यक्षता कौन करता है? तो व्यापार और आर्थिक संबंध समिति टी ई आर सी की अध्यक्षता वित्त मंत्री करता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना कब हुई? तो राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना 2005 में हुई। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सबसे ज़्यादा निर्यात होने वाला समुद्री खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो भारत में सबसे ज़्यादा निर्यात होने वाला समुद्री खाद्य पदार्थ जमे हुए झींगा है, जो सबसे ज़्यादा निर्यात होता है भारत में। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक से कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.